शेयर की ताजा खबरे देखने के लिए इनवी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले वेना जलाशे से आने वाले पाइपलाइन फुटने से वाड़ी डिफेंस दौलामेटी के ज़लापूरती दो दिनों के लिए बंद की गई है वेना जलाशे बान के वोटर पंप स्टेशन से वाड़ी स्थीत वेना जलशुद्धिकरन केंदर तक आने वाली बड़ी पाइपलाइन कल फट जाने से दो दिन पानी नहीं मिल पाएगा पाइपलाइन सोमवार की दो पर तीन बजे जलाशे परिसर के अमरावती हाईवे पर मंदीर के पास फूट गई भारी मातरा में पानी बहने लगा सुचना मिलने पर वरिष्ट कारेकारी अधिकारी नरेश शनवारे भंडार कर घटना स्तल पर पहुँचे वनिरिक्षन कर पाइपलाइन दुरुस्ति कारेय शुरू किया जानकारी की अनुसार साथ सोकपचास में मी व्यावस की बीड से पनी यह मुख्य पाइपलाइन वेना हेडपंप स्टेशन के पास स्थीत बेल खंडे महराज मंदिर के पास शतिक रस्त हो गई दुरुस्ति कार्य चलने के दौरान मंगलवार वबुधवार को दोदी बेना जलाशे से शुद्धिकरन केंद्र को जलापूर्दी नहीं होगी शाखा अभियंता भांडार कर वकारिकारी अभियंता नरेश शनवारे ने बताया कि यो धस्तर पर दुरुस्ति का कार्य प्रारंब किया गया है मंगलवार और बुधवार को वार्डी डिफेंस दौलामेटी में पानी वितरित नहीं किया जाएगा इस कारण महराश्र जीवन प्राधिकरन ने नागरिकों से सयोग की अपील की है जी और कट करना बोले तो वह पची से में का पाइब है यह कट के लिए अपने को कम सेंवं पाच गन पे लगते अगर कट करेंगे कल क्रेंज से अपने को जोड़ना है तो इसका यह जो काम का उजे से कहां कहां पानी नहीं आ रहा है यह पूराच पूराच वाड़ी जोला मेटी और अपना डिफेंस लेकिन से यह पूछ रहा था लेकिन इस काम करने में मतलब इसका समय क्यों लग रहा है समय नहीं यह तो काम जल्दी हो रहा है कि हमारे पास पाइप था एक्सेस तो कलकाता से बुलाना पोड़ता है पाइप मिलते नहीं यह ना पूर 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 में मिल गया है अपना पुराना वह दामेटर का और उसके जीपी कुप्लिंग भी से इसके वह जल्दी हो जाएग इन BCN News के लिए वारी से सुनल चेटी के साथ अभिशेक पांसी के रिपोर्ट